हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर। आज का टॉपिक है reality of trading. Trading की असलियत क्या है और क्या सच में यहाँ से पैसा बनता है, और बनता है तो कितना बना सकते हैं और आ, कितना टाइम लगता है, क्या हर कोई प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकता है और क्या सच में प्रॉफिटेबल ट्रेडर बना जा सकता है, क्या ऑप्शन बाइंग में प्रॉफिटेबल बना जा सकता है या ऑप्शन सेलिंग में, किस में प्रॉपरली प्रॉफिटेबल बना जा सकता है, और क्यों निन्यानवे percent of the trader loss करते हैं, इन सारी चीज़ों के ऊपर आज बात करने वाले हैं। और मैं एंड में आपको बताऊंगा कि इनके ऊपर टैकल कैसे करना है और आप किस तरीके से एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दो ताकि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को। तो फर्स्ट ऑफ ऑल, जो लोग न्यू होते हैं, बिगिनर्स आते हैं मार्केट के अंदर, वो इस सोच से आते हैं कि मैं आ, मैं ट्रेडिंग के अंदर आऊँगा और मैं बहुत ज़्यादा पैसा बना लूँगा, छोटे पैसे लेके आऊँगा, कम पैसे से मैं बहुत बढ़िया पैसे बना लूँगा, और वो इस तरीके की सोच लेके आते हैं। बट मेनली ट्रेडिंग क्या है ना, ट्रेडिंग is like कि एक बिजनेस है, जैसे कि हमारे दूसरे बिजनेसेस होते हैं उसी तरीके का ट्रेडिंग भी एक बिजनेस है। तो इस बिजनेस के अंदर आपको अगर सक्सेसफुल होना होगा तो इसे बिजनेस की तरह देखना होगा। पहले तो लोग क्या करते हैं, इसे एक जुए की तरह पकड़ के चलते हैं कि मैंने आज पैसा डाला, कल डबल और मैं परसों अंबानी। तो इस तरीके से नहीं होता। इस तरीके से अगर आप करने गए तो हर बार आप लॉस करोगे। इसीलिए जो निन्यानवे परसेंट जो लोग हैं वो लॉस कर रहे हैं, इसी वजह से कर रहे हैं, क्योंकि वो ट्रेडिंग को सीरियसली ले रहे हैं बट वो बिजनेस की तरह नहीं ले रहे हैं। ट्रेडिंग से वो पैसा बनाना चाहते हैं बट वो उसे बिजनेस की तरह नहीं देखना चाहते, क्योंकि बिजनेस की तरह देखेंगे तो रिटर्न कम बनेंगे। अभी बिजनेस की तरह देखना मतलब कि क्या, अभी आप कोई भी बिजनेस स्टार्ट करते हो तो बिजनेस स्टार्ट करने को आपको कुछ ना कुछ अमाउंट लगता है, और जब आप बिजनेस स्टार्ट करते हो उससे पहले आप सबसे पहले बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले बिजनेस के बारे में जानकारी लेते हो कि जो मैं धंधा स्टार्ट करने वाला हूँ उस धंधे के अंदर मुझे इन्वेस्टमेंट कितना लगेगा, उसके मटेरियल्स क्या क्या है, क्या प्रॉफिट और क्या लॉस होता है, अगर नहीं चला धंधा तो मैं क्या करूंगा। आप सारे सिनेरियोज देख लेते हो, सारी चीजें बहुत पूछताछ करते हो, कोई कर रहा होगा वो बिजनेस तो उसके पास जाते हो, उसके यहाँ पे मशीनरीज चेक करते हो कि कौन सी कौन सी मशीनरीज लगी और क्या वो सच में पैसा बना पा रहा है कि नहीं। ये सारी चीजें, बहुत सारी चीजें चेक करने के बाद फिर आप बाद में जाकर श्योर होते हो कि मैं इस बिजनेस को करूंगा, जब आपको ठीक लगता है तब। बट ट्रेडिंग के अंदर ऐसा नहीं होता। ट्रेडिंग के अंदर आप क्या करते हो, यूट्यूब के ऊपर किसी बंदे का आपने स्क्रीनशॉट देखा, पंद्रह लाख रुपए कमाए, दस लाख रुपए कमाए, एक लाख रुपए कमाए दिन के, और तुरंत आपने ट्रेडिंग के अंदर पैसे डाले और तुरंत आप सोचते हो कि मैं उसके जितना कमा लूंगा। तो आपको reality नहीं पता होगी होती कि इस बिजनेस के अंदर उसने कितना पैसा लगा है, कितना अमाउंट से वो ट्रेड कर रहा है, क्या उसका लॉस होने वाला है, क्या उसका प्रॉफिट है, क्या वो सच में रिस्क मैनेजमेंट फॉलो भी कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये सारी चीजें आपको पता नहीं होती। देखो, तो ट्रेडिंग के अंदर ना सबसे मेन चीज मैं बता देता हूँ आपको, reality बता देता हूँ इसका क्या है। तो ट्रेडिंग ना is like कि एक प्रॉपर तरीके का बिजनेस है। अगर इसे एक बिजनेस की तरह किया जाए तो आप सच में इसके अंदर प्रॉफिटेबल बन सकते हो। ये आपका आंसर हो गया फर्स्ट क्वेश्चन का कि क्या आप प्रॉफिटेबल बन सकते हो कि नहीं। यस, ऑब्वियसली बना जा सकता है प्रॉफिटेबल। ये एक बिजनेस है और बिजनेस में प्रॉफिटेबल बना जा सकता है। इस बिजनेस में ऑप्शन बाइंग में भी बना जा सकता है, ऑप्शन सेलिंग में भी बना जा सकता है, स्टॉक्स ट्रेडिंग में भी बना जा सकता है, कोई भी ट्रेडिंग हो उसके अंदर प्रॉफिटेबल बना जा सकता है। ठीक है, जो वन परसेंट है ना तो वो भी लोग ही है। अगर हम दूसरे निन्यानवे परसेंट है वो भी इंसान ही है। सिर्फ मेन चीज है कि वो जो वन परसेंट है वो सोच अलग रहे हैं निन्यानवे परसेंट से। निन्यानवे परसेंट लोग कल ही अमीर बनना चाहते हैं, वो लोग बड़े अमाउंट से ट्रेड करके छोटे छोटे पैसे ग्रो ग्रो करके धीरे धीरे कंपाउंड करके धीरे धीरे अमीर बनते जा रहे हैं। बट आप लोग क्या कर रहे हो, आप लोग आते हो और दस बीस हजार से स्टार्ट करते हो, सोच एक दो लाख तीन लाख की रखते हो स्टार्टिंग में ही। होगा धीरे धीरे होगा, पर दस बीस हजार से नहीं होगा। ठीक है, शुरुआत दस बीस हजार से नहीं करते, क्योंकि कोई भी बिजनेस ना दस बीस हजार से नहीं स्टार्ट होता। कोई भी बिजनेस के लिए हम एक्चुअल अच्छी अमाउंट रखते हैं, जैसे कि फिफ्टी के वन लाख। इससे क्या होता है कि आप अगर option trading में कर रहे हो ना तो आपको एटलीस्ट फिफ्टी के या वन लाख का कैपिटल तो चाहिए, उसके ऊपर आपका प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट बैठेगा। मैं कहूंगा कि बेस्ट रहेगा कि वन लाख का कैपिटल, उसके ऊपर प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट करिए। एक परसेंट का आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए, एक या दो परसेंट का। स्टार्टिंग के अंदर आप एक ही परसेंट का रखिए, क्योंकि आपको ज्यादा लॉसेस भी हुए तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका अमाउंट जो है आपका कैपिटल कम नहीं होगा। सबसे मेन इस बिजनेस के अंदर होता है आपका कैपिटल। इस बिजनेस के अंदर जो मेनली रिटर्न्स बनते हैं वो monthly four to twelve percent इसके आसपास ही बनते हैं। अगर आप इसे बहुत ज्यादा सोच रहे हो ना तो आप गलत सोच रहे हो। बनते हैं, मैंने options trading के अंदर, ऑप्शन बाइंग के अंदर फोर्टी परसेंट का रिटर्न बना सेवनटीन डेज के अंदर। तो आप कहोगे कि आपने तो बहुत ज्यादा बना लिया four to twelve percent, but actual चीज ये है, reality मैं अभी बताता हूं आपको। मेरा कैपिटल थर्टी लाख है, जो मैं ट्वेंटी फाइव लाख है जो मैं आपको यूट्यूब पे दिखा रहा हूँ, और बाकी पांच लाख और बाकी और है। बट इस कैपिटल में से मैंने सिर्फ सिक्सटी थाउजेंड यूज किया। मेरे जो यूट्यूब पे मैं आपको दिखाता हूँ उसका सिर्फ दो परसेंट है। दो परसेंट कैपिटल से मैंने ऑप्शन बाइंग किया। उससे ना मेरे साइकोलॉजी को कुछ इफेक्ट हो रहा है ना किसी को कुछ इफेक्ट हो रहा है, तो मैं रिस्क उसके अंदर थोड़ा बढ़ा सकता हूँ। और risk three to four percent a day रखने के बाद मैंने वो जो फोर्टी परसेंट का नंबर है वो अचीव किया। तो ये है reality. और जो मैं ट्वेंटी फाइव लाख का जो कैपिटल है उसके ऊपर मैं फोर टू ट्वेल्व परसेंट ही बना रहा हूँ। बट मेरे जगह पे अगर कोई दूसरा या बिगिनर ट्रेडर होता वो क्या करता, सीधा ट्वेंटी फाइव लाख लेता और पूरे के पूरे साथ इसके अंदर मेरा फोर्टी परसेंट बन रहा है, चलो तुरंत ट्वेंटी फाइव लाख लगा दो। नहीं, पर इसके अंदर रिस्क भी है ना। इसके अंदर मैंने ऑलरेडी बताया था कि मेरे कैपिटल का सिक्सटी थाउजेंड हम स्टार्ट कर सिक्सटी के हमने उसके अंदर कैपिटल रखा था फोर्टी के के चैलेंज के अंदर, और सिक्सटी के के कैपिटल के ऊपर हम दस हजार से भी कम अमाउंट से ट्रेड कर रहे थे। बट हमारा जो अगर लूजिंग स्ट्रीक आता तो हमारा लॉस होता फिफ्टीन थाउजेंड तक। तो अगर आप परसेंटेज में काउंट करोगे तो ट्वेंटी फाइव लाख अगर से ट्रेड करूंगा तो मेरा बहुत ज्यादा परसेंटेज आउट हो जाएगा।
तो ये मैं नहीं चाहता, इसीलिए मैं पच्चीस लाख पे नहीं किया और, और मैंने सिर्फ ऑप्शन बाइंग कम अमाउंट से किया। रीजन ये था। कोई भी चीज अगर आप स्टार्ट करते हो ना, धीरे धीरे करके स्टार्ट करो, ठीक है। उसके अंदर जब आपके पैर जमने लग जाए कि आप अभी प्रॉपर तरीके से कर पा रहे हो, तब जाके धीरे धीरे करके अमाउंट बढ़ाओ। क्योंकि आप अगर कोई भी शॉप भी ओपन करते हो ना, तो आप कुछ महीनों तक या कुछ सालों तक देखते हो कि क्या वो शॉप प्रॉपर चल रही है, और अगर वो शॉप ग्रो करने लग जाती है फिर आप उसी शॉप से दूसरी शॉप ओपन करते हो। आप कभी भी शॉप ये वाली लॉस में या दूसरी ओपन कर लेते हो, ऐसा नहीं होता। ये लॉस में है तो आप दूसरी ओपन करने का ढूंढोगे ही नहीं, बट आप ट्रेडिंग के अंदर आप इसमें भी लॉस में हो, आप दूसरा भी करने जाते हो तो ऊपर से ज्यादा लॉस कर लेते हो। तो भाई मैं सबको एक ही रिक्वेस्ट करूंगा, यहाँ पे रिटर्न्स बनते हैं four to twelve percent monthly easily achievable है, बट प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट करना होता है, बहुत ज्यादा डिसिप्लिन लगता है, इधर शॉर्टकट कुछ नहीं है और इधर हर दिन प्रॉफिट नहीं बनता। जो आप लोग आप लोगों को दिखता है यूट्यूब के ऊपर, हर दिन कभी भी प्रॉफिट नहीं होता भाई। महीने में छः सात दिन लॉस होगा, आठ नौ दिन प्रॉफिट होगा, छः सात दिन लॉस होगा, आठ नौ दिन प्रॉफिट होगा, और इन सब लॉस प्रॉफिट को माइनस प्लस करके उसके बाद जो एग्जैक्ट अमाउंट निकलता है ना भाई, वो प्रॉफिट होता है। हर दिन इधर प्लस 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 नहीं चलता, इधर हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी किसी चीज की नहीं है, ठीक है। और ऐसा भी नहीं होगा कि आप हर महीने ही बनाओगे, किसी महीने लॉस होगा, किसी महीने प्रॉफिट होगा। हाँ, बट आपका क्वार्टरली सिक्स मंथ का और ईयरली का रिजल्ट जो है वो ग्रीन होना चाहिए, ये मेन इंपॉर्टेंट है। बट यहाँ तक पहुंचने के लिए ना बहुत मेहनत लगती है, आपको प्रॉपर तरीके से रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करना होगा। आप पहले तो कोई भी एक स्ट्रेटेजी के ऊपर हंड्रेड डेज तक प्रैक्टिस करो कि क्या उस स्ट्रेटेजी का ड्रॉडाउन है, क्या आ, कि, किस तरीके से उसके अंदर रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करना पड़ेगा और किस तरीके से रिस्क रिवॉर्ड रखना पड़ेगा। रिस्क टू रिवॉर्ड वो आपको बाद में आता है, क्योंकि पहले आपको स्ट्रेटेजी की एक्यूरेसी पता होनी चाहिए, फिर उसके बाद रिस्क टू रिवॉर्ड लगाना होता है। तो सो ये ट्रेडिंग का reality है और इसके ऊपर टैकल कैसे करना है मैंने अभी आपको जस्ट बताया ही है। और मैं आगे आने वाले दिनों में मेरा जो नया चैलेंज आ रहा है sixty K to three lakh rupees, वो चैलेंज स्टार्ट करने वाला हूँ। उसके अंदर मैं पैसे कंपाउंड करूंगा और किस तरीके से करने वाला हूँ आपको यूट्यूब लाइव स्ट्रीम पे दिखेगा ही। तो अगर आप उस स्ट्रीम से जुड़ना चाहते हो और उस चैलेंज से जुड़ना चाहते हो तो जल्दी से मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दो और जल्द ही उस चैनल के रिलेटेड वीडियो आने वाला है, सो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you for watching this video, bye bye.